Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए bsc agriculture 3rd semester के एक विषय agriculture finance and cooperation का छः से सात इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि पिछले साल एग्जाम में पूछा गया था। तो यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है साख। साख को कहते हैं अंग्रेजी में credit. तो ग्रामीण साख वह मुद्रा तथा पूंजी है जिसे किसान या ग्रामीण व्यक्ति अपने फार्म पर परिवार अथवा कुटीर उद्योगों के खर्चे को चलाने के लिए दूसरों से उधार लेता है। तो दोस्तों साख क्या है, credit क्या है? जैसे आपने किसी से अपने फार्म के लिए कुछ पैसा उधार लिया है या अपने परिवार के लिए जैसे दवा के लिए हो गया और अन्य विकार के लिए किसी से पैसा उधार लिया है, तो दोस्तों उसी को कहा जाता है साख या credit. ग्रामीण साख या ग्रामीण साख वह मुद्रा तथा पूंजी है जिसे किसान या ग्रामीण व्यक्ति अपने फार्म पर, अपने परिवार, अपने कुटीर उद्योग के खर्चे को चलाने के लिए दूसरे से उधार लेता है। तो दोस्तों ये हो गया साख, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पूछता है बार बार। आगे देखते हैं साख का अर्थ क्या है। तो साख का अंग्रेजी पर्यायवाची शब्द है credit, जो लैटिन भाषा के शब्द क्रीडो से उत्पन्न हुआ है। साख का अंग्रेजी पर्यायवाची शब्द है credit, मतलब दोस्तों साख को अंग्रेजी में credit कहते हैं, जिसका दोस्तों जो उत्पत्ति हुआ है वह लैटिन भाषा के शब्द क्रीडो से हुआ है। इसका तात्पर्य होता है मैं भरोसा करता हूँ, या कह सकते हैं साख का शाब्दिक अर्थ है विकास अथवा भरोसा। साख का शाब्दिक अर्थ विकास अथवा भरोसा होता है। दोस्तों मैं जितना बता रहा हूँ एक बार फिर से आप लोग बताऊंगा ताकि जो नहीं क्लियर हुआ वो भी क्लियर हो जाए। तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। आगे देखते हैं साख का क्या महत्व है। तो पहला है बेरोजगारी को दूर करना। जैसे दोस्तों कोई credit, credit लेके बैंक से अपनी बेरोजगारी दूर कर सकता है, अपना बिजनेस चालू कर सकता है। दूसरा, कृषि से अधिक उत्पादन लेना। दोस्तों कुछ लोग होते हैं जो पैसे की वजह से खेती नहीं कर पाते हैं, तो बैंक से credit लेके वो अपनी खेती कर सकते हैं, जिससे अधिक उत्पादन भी होगा और उनका जो है बेरोजगारी भी दूर हो जाएगी। तीसरा, कृषि के अलावा अन्य व्यवसाय करने में मदद मिलता है दोस्तों इससे, credit से। अगला, फार्म मशीनरी, ट्रैक्टर आदि को खरीदने में भी इसमें लोन मिल जाता है। ये वाला पांचवा, महाजन से छुटकारा। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट है ये महाजनों से छुटकारा। पहले महाजनों से जब पैसा उधार लिया जाता था तो उसके बदले बहुत ज़्यादा कर दिया जाता था, बहुत ज़्यादा टैक्स दिया जाता था, तो ये महाजनों से छुटकारा मिल गया। अगला, शैक्षिक स्तर को बढ़ाने में भी सहायता मिलता है। दोस्तों अब एजुकेशन लोन भी मिलता है। तो दोस्तों कृषि साख का क्या महत्व है, credit का क्या महत्व है, बेरोजगारी को दूर करना, कृषि से अधिक उत्पादन लेना, कृषि के अलावा अन्य व्यवसाय करने में मदद मिलना, फार्म मशीनरी ट्रैक्टर आदि को खरीदने में मदद मिलना, महाजनों से छुटकारा, शैक्षिक स्तर को बढ़ाने में सहायता। आगे दोस्तों सूक्ष्म वित्त, सूक्ष्म वित्त Microfinance क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों ये भी। तो इस विभाग का मुख्य उद्देश्य यह होता है कि विभिन्न सूक्ष्म वित्त नवोन्मेषों के माध्यम से बैंकिंग सेवाओं से अब तक वंचित ग्रामीण निर्धन को कम से कम लागत पर दीर्घकालीन रूप में वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराना microfinance कहलाता है। Microfinance दोस्तों यदि आपसे पूछ दिया सूक्ष्म वित्त क्या होता है तो आप लोग कहेंगे अब तक जिनके पास बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध नहीं थी उनको लोन देना कम लागत पर और लंबे समय के लिए लोन देना ही सूक्ष्म वित्त कहलाता है। तो दोस्तों ये हो गया सूक्ष्म वित्त। सूक्ष्म वित्त क्या है एक बार फिर सुन लीजिएगा कि इस विभाग का उद्देश्य होता है विभिन्न सूक्ष्म वित्त नवोन्मेषों के माध्यम से बैंकिंग सेवा से अब तक वंचित ग्रामीण निर्धन को कम लागत पर दीर्घकालीन रूप में वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराना, तो यही कहलाता है सूक्ष्म वित्त। आगे चलते हैं, देखते हैं सूक्ष्म वित्त खत्म हो गया। अब सहकारी समिति, सहकारी समिति ऐसे व्यक्ति जो समान आर्थिक उद्देश्य के लिए साथ मिलकर काम करना चाहते हैं वे समिति बना सकते हैं, तो इसी समिति को सहकारी समिति कहा जाता है। सहकारी समिति किसे कहा जाता है? कोई व्यक्ति हो गया दोस्तों जो समान आर्थिक उद्देश्य के लिए, जैसे दोस्तों दो व्यक्ति हैं वो अपना कोई बिजनेस करना चाहते हैं जिनमें दोस्तों पचास रुपये उनका रहेगा, पचास जैसे सौ रुपये कमा रहे हैं तो पचास उनका पचास उनका, तो ये समान आर्थिक महत्व के लिए या समान आर्थिक उद्देश्य के लिए साथ मिलकर ये दोनों लोग आपस में काम करना चाहते हैं तो वे आपस में मिलकर एक समिति बना सकते हैं। तो वही जो समिति बनाते हैं इसी समिति को सहकारी समिति कहा जाता है। उम्मीद करते हैं आप लोग सहकारी समिति समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं सहकारी समिति के दोष। तो पहला है अभिप्रेरण की कमी, दूसरा है लाभ कमाने का उद्देश्य न होने के कारण सहकारी समिति के सदस्य पूर्ण उत्साह एवं समर्पण भाव से कार्य नहीं करते हैं। लाभ कमाने का उद्देश्य न होने के कारण सहकारी समिति के सदस्य पूर्ण उत्साह और समर्पण से कार्य नहीं करते हैं। आगे देखते हैं स्वॉट विश्लेषण, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जितना मैं बता रहा हूँ सब एग्जाम में पूछा गया, मैं आप लोगों को पेपर भी दिखा दूंगा। स्वॉट विश्लेषण क्या होता है? स्वॉट विश्लेषण एक प्रकल्प है या एक व्यावसायिक उद्यम में शामिल शक्तियों, कमजोरियों, अवसरों और खतरों के मूल्यांकन के लिए इस्तेमाल की गई युक्ति है। जो स्वाट विश्लेषण होता है, एस डब्ल्यू ओ टी विश्लेषण एक प्रकल्प है या एक व्यावसायिक उद्यम में शामिल शक्तियों, कमजोरियों, अवसरों और खतरों के मूल्यांकन के लिए इस्तेमाल की गई एक युक्ति है। या कह सकते हैं स्वाट विश्लेषण किसी भी फैसला निर्माण करने वाली स्थिति में इस्तेमाल किया इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? जब कहीं भी फैसला लेना होता है तो वहाँ पे स्वाट विश्लेषण का यूज किया जाता है। आगे चलते हैं, कुछ एक से दो क्वेश्चन आप लोगों को लेक्चर के माध्यम से भी बता दिया जाए। देखेंगे दोस्तों Nabard क्या होता है, Nabard से आप क्या समझते हैं, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो Nabard क्या होता है, N A B A R D, NABARD. NABARD का पूरा नाम होता है national bank for agriculture and rural development. दोस्तों ये जो है यह Nabard का पूरा नाम होता है national bank for agriculture and rural development. तो यह क्या होता है, देश की कृषि एवं ग्रामीण साख की आवश्यकताओं की पूर्ति में वृद्धि करने एवं विभिन्न साख संस्थाओं के कार्य में समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक स्थापित करने का निर्णय दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में तत्कालीन प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के मंत्रिमंडल में लिया गया था, जिसको श्रीमती इंदिरा गांधी जी की सरकार ने साकार रूप दिया। और इस प्रकार राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को स्थापित किया गया। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास बैंक कब स्थापित किया गया, मतलब दोस्तों Nabard उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को, जिसने 15 जुलाई उन्नीस सौ बयासी से कृषि एवं ग्रामीण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक शीर्ष संस्था के रूप में कार्य करना आरंभ कर दिया। यदि आपसे पूछ दिया कि Nabard का मुख्य कार्य क्या है, तो पहला कार्य है Nabard का ग्रामीण क्षेत्र में विभिन्न विकास कार्यों के लिए निवेश व उत्पादन देने वाली संस्थाओं की शीर्ष पुनरावृत्ति एजेंसी के रूप में कार्य करना। दूसरा, उन परियोजनाओं की निगरानी करना और मूल्यांकन करना जिनकी पुनरावृत्त व्यवस्था स्वयं Nabard ने की हो। तीसरा, कृषि एवं ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम बनाने में शोध करने आदि के लिए इस बैंक ने एक कोष की भी स्थापना की है। दोस्तों ये था Nabard का मुख्य कार्य। अब देखेंगे बैंक क्या होता है। बैंक की परिभाषा दीजिए, यदि आपको दे दिया तो क्या लिखेंगे? बैंक वह संस्थागत स्रोत है जो किसान अथवा अन्य लोगों को साख की पूर्ति के साथ साथ पूंजी का आदान प्रदान करने का कार्य करता है। बैंक वह संस्थागत स्रोत है जो किसानों तथा अन्य लोगों को साख मतलब दोस्तों credit के साथ साथ लोन के साथ साथ पूंजी का आदान प्रदान करने में करने का भी कार्य करता है। बैंक का कार्य क्या है? पहला है क्रय विक्रय तथा विधायन साख, दूसरा है गोदाम के लिए वित्त, तीसरा है कृषि व्यवसाय तथा अन्य व्यवसाय हेतु पूंजी का प्रबंधन, चौथा है सहकारी बैंकों के निरीक्षण आदि का कार्य करना, पांचवा है पूंजी का आदान प्रदान करना। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं हमने जितना बताया आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप लोग इसको शेयर भी जरूर करिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।